इस पवित्र अवसर पर थोड़ी देर पहले ओडिशा के विकास से जुड़ी 1500 करोड़ से अधिक की परियोजनाओं का लोकार्पण, उद्घाटन और शिलान्यास मैंने किया है। इसी के साथ एक महीने के भीतर भीतर बीस हजार करोड़ रुपए से अधिक की विकास परियोजनाओं पर काम या तो शुरू हुआ है या फिर लोकार्पण हो चुका है। मैं उड़ीसा के भाइयों बहनों को पूछना चाहता हूं, क्या कभी किसी ने कल्पना की है कि भारत सरकार इतने कम समय में उड़ीसा में बीस हजार करोड़ रुपए के काम, आप कल्पना कर सकते हैं? जरा आप याद रख के बताओगे कितना काम? बीस हजार करोड़। कितना? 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 बीस हजार करोड़ रुपया उड़ीसा के अंदर विकास में लग जाए। विकास की इस रफ्तार के लिए, नए ओडिशा के निर्माण की इस नई धारा के लिए मैं आप सभी को बहुत बहुत बधाई देता हूं। साथियों, ये तमाम परियोजनाएं कैसे यहां के जीवन को आसान बनाएगी, रोजगार के नए अवसर पैदा करेगी, इन पर बात करने के साथ ही मैं कुछ सवाल आपके समक्ष उठाना चाहता हूं। ये सवाल हमारी अस्मिता से जुड़े हैं, हमारी आजीविका से जुड़े हैं। आप मेरे सवालों का जवाब देंगे? आप मेरे सवालों का जवाब देंगे? मेरे सवाल आप तक पहुंच रहे हैं? सवाल पूछूं? साथियों, आप मुझे बताइए, आप मुझे बताइए, भारत सांस्कृतिक रूप से दुनिया का सिरमौर है कि नहीं है? है कि नहीं है? हमारी सभ्यता सबसे समृद्ध रही है कि नहीं रही है? रही है कि नहीं रही है? ज्ञान से लेकर विज्ञान तक भारत दुनिया में अव्वल रहा है कि नहीं? अव्वल रहा कि नहीं? अपनी इस श्रेष्ठता को नई ऊंचाई देना का काम आप मेरे भाइयों बहनों बताइए, ये काम हमें करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? मुझे आपके आशीर्वाद चाहिए, ये काम करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? भाइयों और बहनों, आपको जिसकी समझ है, आप सब हां में जवाब दे रहे हैं, लेकिन जो उड़ीसा के दूर दराज के लोगों को समझ है, वो दिल्ली में बैठे सल्तनतों की बिरादरियों को पता नहीं है। वे सल्तनत की तरह शासन करते रहे हैं, जो आज भी अपनी सल्तनत को जैसे तैसे झूठ प्रपंच से स्थापित करने में जुटे हुए हैं। उनकी बेपरवाही का परिणाम है कि जो हमारी असली संपदा है, जो हमारे पास सैकड़ों वर्षों से प्रचुर मात्रा में रही है, उसका प्रचार प्रसार तो दूर, ध्यान भी ठीक से नहीं रख पाए। वो संपदा जिससे दुनिया को जलन होती थी, विदेशी आक्रांता जिसको बर्बाद और तबाह करके चले गए, उसके उत्थान और पुनर्निर्माण के प्रति उन्होंने वो गंभीरता नहीं दिखाई जो होनी चाहिए थी। ओडिशा तो हमारे सांस्कृतिक ओजस का अहम हिस्सा रहा है। ओडिया गीत, ओडिया संगीत, ओडिसी नृत्य, ओडिया भाषा का काव्य और साहित्य अप्रतिम है, अद्भुत है।
ओडिशा में भारत के गौरवशाली इतिहास, हमारी सभ्यता और संस्कृति की बहुमूल्य धरोहरें हैं। ज्यादा दूर क्या जाना, यहां बलांगीर के चौसठ योगिनी के मंदिर, लेहरीगुड़ी मंदिर, रानीगुड़ी मंदिर, सोमेश्वर और इंद्रलट मंदिर को ही लीजिए। ये सारे अनेक शताब्दियों पहले से बने हुए हैं। ऐसे ही बौद्ध जिले के नीलमाधव और सिद्धेश्वर मंदिर, भुवनेश्वर मंदिर और कपिलेश्वर मंदिर है। ओडिशा के हर जिले में आस्था के ऐसे महत्वपूर्ण स्थल हैं जो हमारी सांस्कृतिक संपदा के प्रतीक है। दुनिया की सबसे पुरातन सभ्यताओं में से एक हमारी सभ्यता की पहचान है। हमारे पूर्वजों के कौशल के प्रमाण है। साथियों, ओडिशा के ऐसे अनेक मंदिरों के नवीनीकरण और सुंदरीकरण, इसका बीड़ा दिल्ली में बैठी हुई भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने उठाया है। पहले क्या हाल था, इसे अपने ही हाल पर छोड़ दिया गया था। इसी तरह गौरवशाली और वैभवशाली कलिंग साम्राज्य के महत्वपूर्ण स्थानों पर धूल जमने दी गई। कालाहांडी का असुरगढ़ किला कितना बड़ा राजनीतिक और व्यापारिक केंद्र हुआ था, इसके रखरखाव को लेकर भी कोई गंभीरता नहीं दिखाई गई। मुझे खुशी है कि आज इन सभी के पुनरुद्धार का काम शुरू किया गया है।